मंदीर मस्जिद गुर्द्वारे चर्च तमाम धार्मिक स्थलों पर कोरोना काल में ताला लग गया लेकिन अब फिर से आस्था के द्वार खुल रहे हैं वैश्णूर्टेवी से काशी विशुनात तक दिल्ली के कालकाजी मंदिर से लेकर प्राचीन हनुमान मंदिर तक तो मज़्दितों से लेकर गुर्द्वारे भी नमाज और अर्दास के लिए फिर से खुलने जा रहे हैं केंदर सरकार की गाइडलाइन्स के हिसाब से आठ जून से देश के सभी धार्मी कस्थलों को खोले जाने का फैसला लिया गया है यह मंदिर प्राचीन हनुमान मंदिर है कैनाट प्लेस में आठ तारिक को इस मंदिर के पट खुलेंगे दो महीने से जादा लॉगडाउन में रहने के बाद अब यहाँ पे जो डेवटीज हैं जो लोग यहाँ मानते हैं वो अंदर आ पाएंगे और हनुमान जी के दर्शन कर पाएंगे आप देख सकते हैं कि सैनिटाइजेशन पूरे जोरो सोरों से मंदिर के अंदर चालू है यहाँ तक कि मंदिर की घंटियां जो हैं उनको भी साफ करने का काम हो चुका है सनिटाइज भी किया जा रहा है और सारी घंटियों को खोल के उनकी सफाई चालू है करोना का ताला अब है खुलने वाला पूरे देश में आठ जून से सभी धार्मिकस्तल प्रार्थनास्तल और सभी इबादत गाहें खुलने वाली हैं उसके लिए इंतजाम कर लिए गए हैं ताकि सोशल और फिजिकल डिस्टेंस के साथ साथ उपर वाले के साथ नजदी की कैसे बढ़ाई जाए हम खड़े हैं दिल्ली की एतिहासिक शाही जाव मस्जिद में और हमारे साथ हैं जाव मस्जिद के इमाम एहमद दुखारी तो आठ जून से सारी चीजें खुलने वाली हैं तो एक नया अध्याए एक नई शुरुवात होने वाली है कैसे जो काइड लाइन के तरफ से आई हैं हमने पहले सी इंतजामाश शुरू कर दिये हैं जैसे सोशल डिसेंसिंग जो है वो जरूरी है और लोगों को बताये भी और इसी तरह जो हौज है हमारा उसके लिए उसको खाली करा लिया है और लोगों से कहा जाएगा कि लोग अपने अपने घरों से मुझू करकर आएं देश भर में आठ तारिक से मंदिर मजजिद और गुरुदवारे खोलने की तयारिया है इन सब के बीच इस वक्त हम दिली के बंगला साहिब गुरुदवारे में मौझूद है जो आप देख रहे हैं ये एक इन्फेक्टेंट चेंबर टाइप बना रखा है टनल टाइप ब पूरा जो भी शद्धालू है वो सैनिटाइज हो जाता है उसके बाद से ही आने जाने की प्रक्रिया होती है लेकिन दिल्ली में चर्च नहीं खुलेंगे आज तक ने चर्च के फादर से बात की तो उन्होंने बताया कि 30 जून से दिल्ली में चर्च खोले जा सकते हैं लेकिन सरकार ने सभी धार्मी कस्थलों के लिए गाइड लाइन्स भी जारी की हैं धार्मी कस्थलों पर रिकॉर्डेट भक्ती संगीत बजाये जा सकता है शद्धालों को धर्मस्थल पर सारवजनी का आसन इस्तमाल करने के स्थान पर अपना आसन या अपनी चटाई लानी होगी और उसे अपने साथ ही वापस ले जाना होगा धर्मस्थलों पर पर साथ जैसी भेट नहीं चड़ाई जाएंगी और नहीं पवित्र जलका छिड़काव या वित्रन किया जाएगा सिर्फ बिना लक्षणों वाले मास्क लगाये शद्धालों को ही प्रवेश की अनुमती दी जाएगी शद्धालों को साबुन से हाथ पैर धोकर परिसर में जाने के लिए कहा गया है संभव हो तो शद्धालू अपने जूते चपलों को अपने वाहन में उतारेंगे 65 साल से अधिक उम्र के बुज़ुर्ग और 10 साल से कम उम्र के बच्चे धार्मी क स्थल नहीं जा सकते हैं 8 जून से कंटेन्मेंट जोन से बाहर देश के धार्मी क स्थल खोले जाने की सरकार ने इजाज़त दी है मंदिर में मस्जिद में गुर्द्वारा या चर्च में जहां भी आप पूजा या इबादत करते हैं वहां अब सब पहले जैसा नहीं रहने वाला है